अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अभी बस मैं शावर लेकर आई थी, कपड़े चेंज किए थे क्योंकि मुझे जाना था बाहर। लेकिन बाहर जाने से पहले पहले भी मेरी कोशिश होती है कि अगर मुझे कहीं पर घर में कोई बेतरतीबी नज़र आ रही है ना तो मैं वो ठीक कर दूँ। सुबह जब मेरी हेल्पर आती है वो ये सारा सोफ़ा अच्छे तरह से झाड़ कर और सेट करके जाती है, लेकिन जो भी सोफ़े पर आकर बैठता है ना उसने कुशन्स तो गिराने ही गिराने होते हैं। अच्छा, फिर ठीक करके रखने की भी तौफीक अल्हम्दुलिल्लाह किसी को नहीं है घर में सिवाय मेरे। एक मेरे अंदर भी प्रॉब्लम है, मुझे ना बेतरतीबी बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती। जैसे इस सोफ़ा के सामने ये टेबल रखी है, अगर इसके ऊपर चीज़ें टेढ़ी मेढ़ी हुई हुई हो तो जब तक मैं उनको ठीक नहीं कर लूँगी ना मुझे चैन नहीं आता। इसी तरह जनाब ये सोफ़े का हाल है, कुशन्स मुझे जब भी बिखरे हुए यहाँ पर मिलते हैं, मुझसे रहा ही नहीं जाता। रिमोट कंट्रोल्स तो मुझे कभी भी टेबल पर मिलते ही नहीं है। मैं अपने घर वालों से अक्सर पूछती हूँ कि यार ये जो टेबल रखा हुआ है इसका यहाँ पर मकसद क्या है। हमेशा रिमोट कंट्रोल्स मुझे सोफ़े पर ही मिलते हैं। अब साथ में एक और एडिशन हो गया इस रैकेट का, मच्छर और मक्खी मार रैकेट, जिसका इस टेबल पर होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये मेरे हस्बैंड के ऑर्डर्स हैं। काफ़ी देर से मेरे हस्बैंड हॉर्न्स दे रहे थे, जल्दी जल्दी मैं आई हूँ बाहर और अब चलते हैं लोकल मार्केट की तरफ। घर के अंदर गर्मी का एहसास बिल्कुल नहीं होता, लेकिन बाहर निकलें तो पता चलता है ठीक ठाक गर्मी आ गई है। सबसे पहले तो मैंने अपने दुपट्टे के लिए लेस बाई की, पंद्रह सौ की लेस आई थी। यहाँ पर मैं अपनी लेस लगवा रही हूँ और ये वही सूट है sapphire का जो मैंने आप लोगों के साथ ब्लॉग में शेयर भी किया था।
तो आपके ट्राउज़र दिखा दें।
मेरे बेटे को कैजुअल वेयर के लिए ट्राउज़र और शर्ट्स चाहिए थी। यहाँ एक लोकल शॉप है, इधर से काफ़ी अच्छी शर्ट्स और ट्राउज़र्स मिल जाते हैं। शर्ट मुझे 945 की एक मिली और ट्राउज़र मुझे 1000 का एक मिला। मैंने पांच शर्ट्स ली थी और पांच ही मैंने ट्राउज़र लिए थे। बेटे के डेली पहनने वाले कपड़े जो है ना वो मैं हमेशा लोकल शॉप से बाय करती हूँ, क्योंकि एक तो डेली चेंज होने होते हैं, डेली वॉश होने होते हैं, तो ये वाले जो कपड़े होते हैं ना ये रीज़नेबल पड़ जाते हैं। बाकी जो उसके बाहर पहनने वाले कपड़े होते हैं वो मैं अलग रखती हूँ, वो सारे उसके ब्रांडेड होते हैं और ज़्यादातर मैं अपने बेटे के कपड़े कूगर से और आउटफिटर्स से बाय करती हूँ। मार्केट में आज चल चल कर मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। घर आते ही सबसे पहले तो मैंने चाय बनाई। मैंने सोचा भाई बाकी सारे काम बाद में, क्योंकि अभी मुझे कुकिंग भी करनी है, सबसे पहले मैं चाय पीती हूँ। ही चाय पीकर फारिग हुई हूँ। बच्चों ने कहा कि स्ट्रॉबेरी शेक बना दें, हस्बैंड ने भी चाय नहीं पी थी तो मैंने उनके लिए भी शेक बना दिया। जब भी शेक बनाती हूँ ना, चाहे वो मैं किसी भी फ्रूट का बनाऊँ, एप्पल का बनाऊँ, बनाना का बनाऊँ, स्ट्रॉबेरी का बनाऊँ, तो मैं फ्रूट की क्वांटिटी हमेशा काफ़ी ज़्यादा रखती हूँ और मिल्क की क्वांटिटी निस्बतन कम रखती हूँ। उससे शेक बहुत मज़े का बनता है।
आज मैं गई हुई थी मॉल और मैंने सोचा आई हुई तो हूँ अपने लिए कुछ समर का स्टफ़ देख लेती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं गई अपने मोस्ट फेवरेट निशात पर, लेकिन जाकर दुखी हुआ यार, एक आम सा सूट भी उन्होंने पाँच साढ़े पाँच हज़ार का कर दिया है। मतलब अगर आप पाँच साढ़े पाँच हज़ार दे रहे हो, बदले में आपको एक सिंपल प्रिंटेड लॉन का सूट मिल रहा है जिसके साथ शिफॉन का दुपट्टा भी नहीं है, दुपट्टा भी लॉन का या वॉयल का उन्होंने लगाया हुआ है, कोई एम्ब्रॉयडरी नहीं है, कोई पैच नहीं है। तो मैंने तो निशात से कोई भी सूट बाय नहीं किया, लग रहा था पैसे ज़ाया करने वाली बात ही है। फिर मैं आ गई sapphire पर और sapphire पर मुझसे एक गलती ये हो गई, सूट तो मैंने ये वाला बाय किया लेकिन आ, मुझे लग रहा था कि आ, ये जो सूट है ना ये थ्री पीस सूट है। घर आई तो वो फिर मैंने इसकी डिटेल चेक की और मुझे पता चला कि मैंने टू पीस बाय कर लिया है। अच्छा, अगर मुझे टू पीस बाय करना भी हो ना तो मैं हमेशा शर्ट और ट्राउज़र बाय करती हूँ क्योंकि दुपट्टा मिलना बहुत आसान होता है। लेकिन जब भी आप दुपट्टा और शर्ट बाय करते हैं ना, उसके साथ ट्राउज़र मैच करना बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि फिर शर्ट और ट्राउज़र के स्टफ़ में डिफरेंस आ जाता है और मुझे वो डिफरेंस आता है ना, वो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता। लेकिन खैर अब तो मैंने ये बाय कर लिया है, ये सारी इसकी डिटेलिंग है, मैंने सोचा आपको दिखा दूं। और इसकी शर्ट पे हल्की हल्की सी ये बूटियां सी बनी हुई हैं, लाइट सी एम्ब्रॉयडरी है जो गर्मियों में ना चुभती है ना तंग करती है। प्राइस भी मैंने आपको दिखा दी है। मुझे गर्मियों में शिफॉन दुपट्टे लॉन के सूट्स के साथ बहुत अच्छे लगते हैं, मैं बहुत कंफर्टेबल फील करती हूँ शिफॉन दुपट्टों के साथ ना। लेकिन शिफॉन दुपट्टे कुछ ब्रांड्स के ऐसे होते हैं जो स्लिप होते हैं, टिकते नहीं हैं, लेकिन sapphire के हो गए, खाड़ी के हो गए या निशात के हो गए, वो बड़े अच्छे होते हैं, वो टिक जाते हैं, बार बार ढलकते नहीं हैं। अब जैसे ये जो सूट है ना, ये मुझे तीन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में मिला है, मतलब चार हज़ार ही कह लेना, चार हज़ार में ठीक है। शर्ट के ऊपर हल्की फुल्की एम्ब्रॉयडरी भी है, फिर साथ में बाजू के ऊपर पैचेस भी हैं। अभी मैं आपको पैचेस भी दिखाती हूँ, बड़े खूबसूरत से पैचेस हैं, साथ में क्रिंकल शिफॉन का दुपट्टा भी है। मतलब बेस्ट हो गया ना, आपको चार हज़ार के पैकेज में इतनी सारी चीज़ें मिल गई। अगर आप निशात पर जाएंगे ना तो आपको आम प्रिंटेड लॉन का सूट जिसमें दुपट्टा भी उन्होंने वॉयल का लगाया हुआ है, कोई पैच नहीं है, कोई एम्ब्रॉयडरी नहीं है, और वो आपको साढ़े पाँच हज़ार से कम में नहीं मिल रहा। महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है, हर चीज़ की प्राइस डबल हो गई है। अच्छा आप देखें, दर्जी, वही दर्जी जो पहले सूट सीने के बारह सौ रुपये लेता था, अब उसने पंद्रह सौ रुपये कर दिए हैं आम सूट के। अगर आप पाइपिंग लगवाते हैं, लेस लगवाते हैं तो फिर रेट उससे ज़्यादा हो जाते हैं। अच्छा अब जैसे इस सूट के साथ पैच है, वैसे मैं यहाँ आप लोगों को एक बात बताऊँ कि ऐसे सूट जिनके साथ पैचेस होते हैं ना, तो वो भी, उनकी भी सिलाई थोड़ी सी महंगी पड़ जाती है। क्यों? क्योंकि ये पैचेस टेलर तो लगाता नहीं है, पैचेस लगाने वाले लोग अलग होते हैं। ये पैचेस भी ना सात सौ रुपये से कम में नहीं लगेंगे। मैंने दो साल पहले निशात लिनन का एक सूट लिया था जिसमें इसी तरह से फ्रंट पर एक पैच था, उस पैच के मैंने दो साल पहले पाँच सौ रुपये दिए थे और अब जो पैचेस हैं ना वो सात सौ रुपये में लग रहे हैं, क्योंकि अभी अभी मेरा एक सूट सिलकर आया है उसमें भी पैचेस थे, सात सौ रुपये पैच लगाने वाले ने लिए हैं। तो भाई मैं तो यही कहूँगी कि अगर किसी को स्टिचिंग के, ज़ाहिर है हर किसी की अपनी अपनी एक लिमिट होती है, तो आप ऐसे कपड़े ना ख़रीदें फिर जिनके साथ ये पैचेस मिलते हैं, क्योंकि आपको सिलाई के पैसे अलग देने हैं, फिर पैच के पैसे आपको अलग पे करने हैं। मैंने सोचा यहाँ पर ये पॉइंट मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर लूँ। ये इसका क्रिंकल शिफॉन का दुपट्टा है और ये कलर ना मेरे पास है ही नहीं गर्मियों में, तो मैंने सोचा कि इस बार मैं ये कलर ले लेती हूँ। इसमें सी ग्रीन भी है, थोड़ा सा ब्लैक का शेड भी डाला हुआ है, थोड़ा सा ग्रीन का शेड भी है। अब ये टू पीस सूट आ गया है मेरा, इसके साथ अब मैंने शलवार मैच करनी है। कहाँ से लूँ यार मुझे बताएं, क्योंकि sapphire पर तो मिलती नहीं है शलवारें। लाइमलाइट से मैं सोच रही हूँ पता कर लेती हूँ, देख लेती हूँ, अगर इसी में कोई मिलता जुलता कलर मिल गया तो वहाँ से फिर ट्राउज़र का कपड़ा ले लूँगी। अच्छा, दूसरा सूट जो मैंने sapphire का लिया है वो ये वाला है, ये भी टू पीस है। इसका शर्ट है, ट्राउज़र है, साथ में एम्ब्रॉयडरी वाले पैचेस हैं। अभी मैं दिखाती हूँ, इसके बहुत ही खूबसूरत पैचेस हैं। इसके साथ जो मैं दुपट्टा लूँगी ना वो मैं क्रिंकल शिफॉन का लूँगी और फिर मैं डाई करा लूँगी। इसमें लाइट ग्रे आप कह सकते हैं सुरमई रंग होता है ना, जैसे सुरमई कलर के फूल हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, इसकी प्राइस वगैरह आप देख लें, इसकी डिटेलिंग देख लें। सुरमई कलर के जो फूल हैं उस कलर का मैं दुपट्टा डाई करवाऊँगी, बाकी लेस वगैरह कुछ लगवाने की ज़रूरत नहीं है। यार मुझे ना मस्टर्ड कलर बहुत अच्छा लगता है, पता नहीं क्यों। मैं सर्दियों के कपड़े लेने जाऊँ, मैं गर्मियों के कपड़े लेने जाऊँ, हमेशा मुझे मस्टर्ड कलर बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। मैं रुक ही नहीं पाती मस्टर्ड कलर से ना, मुझे इतना अच्छा लगता है। एक दो दिन तक मेरा प्लान है कि मैं खाड़ी को विज़िट करूँगी, वहाँ किस तरह के कपड़े आए हुए हैं, अच्छे हैं या नहीं है, प्राइस रेंज क्या है, वो सब मैं आपको बताऊँगी। और हो सकता है अगर मैं वहाँ से कुछ ले लूँ तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। एथनिक की भी कोशिश करूँगी कि मैं चक्कर लगाऊँ और एथनिक को भी विज़िट करूँ, अगर किया तो वो भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। चलें जी, अब मैं आपको इसके पैचेस दिखा देती हूँ। और ये सूट ख़रीदने की जो वजह थी ना वो इसके पैचेस ही थे। मुझे पैचेस इतने प्यारे लग रहे थे ना, लेकिन अब मैं सोच रही हूँ यार फिर मुझे स्टिचिंग के भी अलग पैसे देने हैं, पैच लगाने के भी अलग पैसे देने हैं। अभी मेरा चार से पाँच सूटों का बिल आया हुआ है, आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, साढ़े आठ हज़ार रुपये टेलर ने बिल बनाकर भेजा हुआ है। तो खैर कपड़े लेंगे तो सिलाई भी करवाएंगे तो फिर बिल भी बने। पिछले साल पता है मैंने क्या किया था? पिछले साल मैंने घर में पहनने वाले सारे कपड़े सिलवाए थे दर्जन से, और बाहर पहनने वाले या एम्ब्रॉयडर्ड जितना भी मेरा स्टफ़ था वो मैंने सारा सिलवाया था टेलर से। लेकिन दर्जन ने क्या किया कि पहले दो सूट तो मेरे बहुत अच्छे सी दिए, उसके बाद बाकी कपड़ों में जो गंद मारा जो गंद मारा, किसी का ट्राउज़र ख़राब, किसी की कमीज़ ख़राब, किसी की स्लीव्स टाइट, मतलब इतना मैं तंग आ गई थी कि लास्ट ईयर गर्मी के तीन सूट तो ऐसे थे जो मैंने टच ही नहीं किए, मैंने पहने ही नहीं, क्योंकि इतने बार बार वो दर्जन से ठीक करवाए ना कि मेरा दिल ही उचाट हो गया उनसे। इस बार मैंने सोचा कि यार मैंने तो चांस ही नहीं लेना, मैं अपने टेलर को ही दूंगी, क्योंकि मैं सेटिस्फाइड ही अपने टेलर से होती हूँ। एनी how, बस ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।